हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Modals के बारे में पढ़ेंगे और इसे स्टार्ट करने से पहले आपको मैं आश्वस्त कर दूं कि आज Modals के बारे में आपको जो भी कंफ्यूजन है वो आज आपका दूर ज़रूर हो जाएगा। तो इसे स्टार्ट करने से पहले आप वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो ये Modals ये क्या होते हैं बच्चों? ये होती हैं हमारी ऑक्सिलरी वर्ब्स। ऑक्सिलरी वर्ब्स बच्चों दो तरह की होती है, प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब्स और modal auxiliary verbs. Primary auxiliary verbs की वीडियो बच्चों मैं पहले बना चुकी हूँ और इसका लिंक आप ऊपर आई बटन में देख सकते हैं। अब ये प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब्स मेन रूप से तीन होती हैं, बी, हैव, डू, और इनके बाकी ये is, am, are, was, were, been, has, have, had, do, does, did, ये इनकी फॉर्म होती हैं, रूप होते हैं। आज हम पढ़ेंगे बच्चों मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब के बारे में। अब आपको ये लग रहा होगा कि मॉडल और प्राइमरी में डिफरेंस क्या है। अब जो प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब्स होती हैं बच्चों वो मेन वर्ब की तरह भी काम करती हैं और जो मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स हैं उनको सिर्फ हम हेल्पिंग वर्ब के रूप में प्रयोग करते हैं और प्राइमरी जो ऑक्सिलरी वर्ब्स हैं बच्चों उनको हम मेन वर्ब के रूप में भी प्रयोग करते हैं और हेल्पिंग वर्ब के रूप में भी प्रयोग करते हैं।
जो सबसे ज़रूरी बात है याद रखने वाली वो है प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब्स के साथ हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी और वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज कर सकते हैं, लेकिन जो मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स हैं उनके साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज होता है।
और आज हम पढ़ेंगे मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स के बारे में। कौन कौन सी होती हैं ये हमारी? ये हमारी होती हैं may, might, can, could, should, would, must, ought to, used to, need, dare to, etcetera. अब बच्चों जो ये नीड और डेयर हैं सेमी Modals भी बोले जाते हैं। क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये बच्चों मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स का भी काम करती हैं और प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब्स की तरह यूज की जाती हैं, क्योंकि नीड और डेयर को हम हेल्पिंग वर्ब के रूप में भी यूज कर सकते हैं और मेन वर्ब के रूप में भी प्रयोग कर सकते हैं, तो इसलिए इन्हें हम सेमी मॉडल बोलते हैं। आज हम पढ़ेंगे may, might, can, could, shall, will के बारे में। इन सब का यूज पॉसिबिलिटी, नेसेसिटी, कैपेबिलिटी, एडवाइस, ऑर्डर, कमांड आदि के लिए होता है। तो इनमें कंफ्यूजन रहता है बच्चों को कि कहाँ पर हम मे का यूज करें, कहाँ पर हम कैन का यूज करें और कहाँ पर हम कुड का यूज करें। तो सबसे पहले हम लेते हैं मे को। मे का यूज किसमें होता है बच्चों? परमिशन के लिए। अब परमिशन के लिए हम मे का यूज करते हैं, लेकिन कहाँ पर परमिशन के लिए मे का यूज होगा? जब हम फॉर्मल वे से कहीं पर हमें परमिशन लेनी है, जैसे किसी ऑफिस में हमें परमिशन लेनी है तो वहाँ पर हमें मे का यूज करना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर लिया है may I come in sir. अब यहाँ पर हमें कैसे पता चलेगा कि ये फॉर्मल वे है? यहाँ पर परमिशन किससे ली जा रही है? सर से ली जा रही है। तो यहाँ पर हमें फॉर्मल होना पड़ रहा है, तो इसलिए हमने यहाँ पर मे का यूज किया है। सेकंड सेंटेंस है कैन आई कम इन. किससे पूछा है ये, किससे परमिशन ली गई है? अंकित से। Can I come in Ankit. अब यहाँ पर अंकित क्या है बच्चों? हो सकता है उसका भाई हो, हो सकता है उसका दोस्त हो। तो इसलिए जहाँ पर हम इनफॉर्मल होते हैं वहाँ हम कैन का यूज करते हैं। और इनफॉर्मल का पता कैसे चलेगा? वहाँ पर किसी का नाम दिया होगा, नाम दिया है तो इसका मतलब वो क्या हो सकता है, उसका भाई हो सकता है, बहन हो सकती है या फिर फ्रेंड हो सकता है। अगर क्लोज रिलेशन में या फिर फ्रेंड से कोई परमिशन लेनी है तो उसमें हम कैन का यूज करते हैं। अब यहाँ अंकित की जगह पर बच्चों फादर, मदर, ग्रैंडपा ही हो सकता है। ये हमारे क्लोज रिलेशन है तो इनमें हम इनसे परमिशन लेने के लिए हम कैन का यूज करते हैं। नेक्स्ट आता है परमिशन में कुड का भी यूज होता है। अब कुड का यूज बच्चों कहाँ पर होगा? जब ना तो वहाँ पर हम फॉर्मल होते हैं और ना ही वहाँ पर हमारा कोई क्लोज रिलेशन या फ्रेंड होता है। ऐसी कौन सी सिचुएशन होती है जहाँ पर कुड का यूज करना है? ऐसी सिचुएशन कब होती है? जब कोई हमारा नेबर हो बच्चों
या फिर कोई अननोन पर्सन हो।
और वहाँ पर हमें परमिशन लेनी पड़ जाए। जैसे उसका पता कैसे चलेगा कि ये हमारा नेबर है या फिर ये हमारा क्लोज रिलेशन में नहीं है या फिर ये, अ, यहाँ पर हमें फॉर्मल नहीं होना है। तो ये पता चलेगा बच्चों, जो नाम दिया होगा उससे पता चलेगा कि अगर नाम दे रखा है मिस्टर राम, अब यहाँ पर क्या है, मिस्टर राम है बच्चों, could I come in mister Ram. Mister Ram से क्या पता चल रहा है कि ये दोस्त नहीं हो सकता, क्योंकि दोस्त को हम मिस्टर लगाकर नहीं बोलते हैं। तो यहाँ पर हम किसका यूज करेंगे, कुड का यूज करेंगे, क्योंकि कुड पोलाइटनेस को दिखाता है बच्चों। नेक्स्ट यूज है पॉसिबिलिटी में।
जब पॉसिबिलिटी हो, संभावना हो, और वो संभावना कैसे, किस पे बेस होती है, फैक्ट्स पे बेस्ड हो, उसमें हम मे का यूज करते हैं। अब फॉर एग्जांपल देखते हैं कैसे बेस्ड है फैक्ट्स पे। There are clouds in the sky, आसमान में बादल हैं। It may rain today. अब यहाँ पर मे का यूज किया गया है बच्चों, क्यों किया गया है? क्योंकि यहाँ पर पॉसिबिलिटी है किसकी? रेन की। क्यों है? क्योंकि स्काई में क्या है? क्लाउड्स हैं। तो यहाँ पर पॉसिबिलिटी क्या है? ज़्यादा है, और ज़्यादा के लिए हम मे का यूज करेंगे। लेकिन जब पॉसिबिलिटी कम हो तब हम उसमें माइट का यूज करेंगे। जैसे यहाँ पर दूसरा एग्जाम्पल है, there are no clouds in the sky, आसमान में कोई बादल नहीं है। It might rain today. अब यहाँ पर सेकंड जो सेंटेंस है इसमें माइट का यूज किया गया है बच्चों। क्यों किया गया है? क्योंकि इसमें जो फैक्ट्स है वो क्या है कि स्काई में कोई क्लाउड्स नहीं है, तो यहाँ पर पॉसिबिलिटी जो है वो कम होती है। तो इस सेंटेंस में हम, सेकंड सेंटेंस में हम माइट का यूज करेंगे पॉसिबिलिटी के लिए। नेक्स्ट यूज है विश या ब्लेसिंग्स में। अब कोई विश हम किसी के लिए करते हैं या ब्लेसिंग्स किसी को देते हैं तो हम उसमें मे का यूज करते हैं। और इसके लिए साधारण जो सिंपल जो पहचान है वो क्या है, इसके लास्ट में एक्सक्लेमेशन साइन होता है। जैसे may God bless you, may you live long. तो इस तरह के सेंटेंसेज में बच्चों हम मे का यूज करते हैं। उम्मीद है आपको मे का जो यूज है वो क्लियर हो गया होगा, अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम करेंगे माइट का। मे के पास्ट टेंस में हम माइट का यूज करते हैं। जैसे he said that it might rain today. तो माइट का यूज कहाँ होता है बच्चों? मे के पास्ट टेंस में, या फिर कम संभावना जहां पर होती है, पॉसिबिलिटी कम होती है, तो उसमें हम माइट का यूज करते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा कैन. कैन का यूज कहाँ होता है? एबिलिटी और कैपेसिटी के लिए। अब वो एबिलिटी और कैपेसिटी कब की हो? प्रेजेंट की हो, वर्तमान की हो, तब हम कैन का यूज करेंगे। जैसे I can speak five languages. अब यहाँ पर कैन किसको डिनोट कर रहा है? एबिलिटी को डिनोट कर रहा है बच्चों। तो कि मेरे में ये, मुझ में ये सामर्थ्य है कि मैं पांच भाषाएं बोल सकता हूँ।
लेकिन बच्चों जब जब एबिलिटी पास्ट में हो तब हम कुड का यूज करेंगे। सेकंड एग्जाम्पल में हम देखेंगे I could speak five languages when I was in eighth standard. अब सेकंड जो सेंटेंस है बच्चों ये क्या है, पास्ट टेंस में है। पास्ट टेंस की एबिलिटी के लिए कुड का यूज किया गया है। ऐसे ही कैपेसिटी के लिए भी कैन का यूज होता है। जैसे ये नेक्स्ट है he can lift this box, वह इस बॉक्स को उठा सकता है, तो ये कैपेसिटी को दिखाता है। तो कैपेसिटी के लिए भी हम कैन का यूज करेंगे, लेकिन जब कैपेसिटी की बात पास्ट में की गई है तब हम उसके लिए कुड का यूज करेंगे। नेक्स्ट सेंटेंस में देखते हैं he could lift this box when he was five years old. अब नेक्स्ट यूज आता है परमिशन के लिए। परमिशन के लिए भी हम कैन का यूज करते हैं बच्चों। ये मैं पहले ही मे के यूज में बता चुकी हूँ कि कहाँ पर हमें कहाँ पर हमें मे का यूज करना है और कहाँ पर हमें कैन का यूज करना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर can I use your phone papa, क्या मैं आपका फ़ोन यूज कर सकता हूँ पापा। तो यहाँ पर पापा से परमिशन ली गई है, तो यहाँ पर कभी भी मे का यूज नहीं हो सकता है बच्चों, और ना ही कभी कुड का यूज हो सकता है, क्योंकि पापा के साथ हम फॉर्मल नहीं हो सकते हैं और ना ही मोर पोलाइट हो सकते हैं। तो जब क्लोज रिलेशन की बात हो या फिर फ्रेंड सर्कल की बात हो तब हम कैन का यूज करते हैं फॉर परमिशन। नेक्स्ट है कुड. अब कुड का यूज बच्चों कैन के पास्ट टेंस में होता है। For example they could help him last night. अब यहाँ पर लास्ट नाइट क्या किसको डिनोट करता है, पास्ट टेंस को डिनोट करता है। और यहाँ पर क्या है, कैपेसिटी की बात हो रही है, तो इसके लिए हम यहाँ पास्ट की कैपेसिटी के लिए कुड का यूज करेंगे। तो एबिलिटी और कैपेसिटी जब पास्ट में हो तब हम कुड का यूज करते हैं। नेक्स्ट है हमारा परमिशन। परमिशन में जैसे मोर पोलाइट जहां पर हम हो रहे हैं तब हम कुड का यूज करेंगे। फॉर एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे हम कहीं बाजार गए हुए हैं बच्चों और हम अपना फ़ोन ले जाना भी भूल गए और हमें घर पर कोई ज़रूरी मैसेज देना है और हमारे पास फ़ोन है नहीं, तब हम क्या करेंगे, अननोन पर्सन से क्या मांगेंगे, फ़ोन मांगेंगे। क्यों मांगेंगे, क्योंकि घर पर ज़रूरी काम है और बात करनी है। तो तब अगर हमें उससे परमिशन लेनी है कि मुझे आपके फ़ोन की ज़रूरत है, क्या आप अपना फ़ोन मुझे देंगे, अनुमति वहाँ पर ले रहे हैं उसके फ़ोन की, तब आप वहाँ पर मोर पोलाइट होते हैं, क्योंकि अगर आप अधिकार से मांगेंगे तो वो देगा नहीं, क्योंकि आपका उस पर कोई अधिकार नहीं है बच्चों, कोई राइट नहीं बनता है। तो वहाँ पर आपको बात किससे बनानी पड़ेगी, मोर पोलाइटनेस से।
तो तब अगर आप मोर पोलाइट होकर परमिशन लेंगे तो हो सकता है कि आपको वो फ़ोन दे दे। तो अननोन पर्सन से या फिर नेबर से अगर हमें कोई परमिशन लेनी है तब हम कुड का यूज करते हैं। जैसे बाजार में है, for example, could I use your phone. अब पोलाइट रिक्वेस्ट में बच्चों, पोलाइट रिक्वेस्ट में हम कुड का यूज करते हैं। जैसे हम किसी नई जगह पे हैं और वहाँ पर हमें किसी जगह का नहीं पता है, किसी अननोन से ही हमें वहाँ की जगह के बारे में पूछना होगा, तब हम वहाँ पर कुड का यूज करेंगे, तब हम वहाँ पर मोर पोलाइट होंगे। For example, could you tell me the way to the station. तो ये भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि कुड का यूज कहाँ पर होगा। नेक्स्ट आता है हमारा वुड। वुड बच्चों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान से सुनना है। वुड का यूज विल के पास्ट टेंस में होता है। For example, he said that he would go to the school. Will का यूज कहाँ पर होता है? फ्यूचर को डिनोट करने के लिए। तो जब इसका पास्ट हो तब हम वहां पर वुड का यूज करते हैं। नेक्स्ट है हैबिट इन पास्ट। पास्ट में कोई आपकी हैबिट थी उसको आपको मेंशन करना है तो वो आप वुड से करेंगे। For example, sometimes my mother would get angry with me. कभी-कभी मेरी माँ मेरे से गुस्सा हो जाती थी। तो ये जो हैबिट की बात है पास्ट के बच्चों, ये हम वुड से भी शो कर सकते हैं, पास्ट इंडेफिनेट का यूज करके भी कर सकते हैं, या फिर हम इसको यूज्ड टू का भी यूज करके इसको शो कर सकते हैं। तो जो हैबिट होती है पास्ट की, उसमें हम पास्ट इंडेफिनेट टेंस, वुड या फिर यूज्ड टू का यूज करते हैं। नेक्स्ट है पोलाइट रिक्वेस्ट में हम वुड का यूज करते हैं। अब ज़्यादातर जो प्लीज जो वर्ड अगर सेंटेंस में है बच्चों, तो हम वुड का ही यूज करते हैं पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए। Would you open the door please. तो कुड और वुड में क्या फ़र्क है बच्चों? वुड की अपेक्षा कुड मोर पोलाइटनेस को दिखाता है। वैसे इनको हम पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए दोनों को इंटरचेंज कर सकते हैं, वुड या कुड को, लेकिन ऑप्शन में जो है, अगर ऑप्शन में एक ही दे रखा है, वुड they रखा है तो वुड का यूज करेंगे और कुड दे रखा है तो कुड का यूज करेंगे। लेकिन जब प्लीज वर्ड आ जाता है हमारे सेंटेंस में, तब हम वुड को प्रेफरेंस देंगे। नेक्स्ट है हमारा यूज वुड का ऑफर या इनविटेशन में। अगर हमें किसी को ऑफर करना है कोई, तो हम उसमें वुड का यूज करेंगे। Would you like to have a cup of coffee. तो इस सेंटेंस में बच्चों हमने क्या है, ऑफर किया है कि क्या आप एक कप कॉफ़ी लेना चाहेंगे।
तो इसमें हम वुड का यूज करेंगे। नेक्स्ट है वुड का यूज विलिंगनेस और डिटर्मिनेशन के लिए। जैसे विलिंगनेस क्या है, काश मैं एक पक्षी होता, would that I were a bird. अब यहाँ पर अगर ब्लैंक होता वुड की जगह पर तो हम देखते कि क्या ये विलिंगनेस है, तो विलिंगनेस के लिए हम वुड का यूज करते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है I would buy that house at any cost. यहाँ पर क्या है, डिटर्मिनेशन शो हो रही है बच्चों, क्योंकि किसी भी कीमत पर मैं उस घर को खरीदूंगा। तो यहाँ पर हम डिटर्मिनेशन के लिए वुड का यूज करेंगे। नेक्स्ट है कंडीशनल सेंटेंसेज में। कंडीशनल जो सेंटेंसेज होते हैं बच्चों उनके रूल्स हैं, तो उनमें हम जहां पर जो if clause है अगर उसमें हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज किया गया है बच्चों, तो जो नेक्स्ट क्लोज है उसमें हम वुड have का यूज करते हैं। For example, if you had worked hard you would have passed. या फिर जैसे अगर यहां पर होता if you went there I would meet you, तो जब if clause में वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज किया गया हो तब हम नेक्स्ट क्लोज में वुड का यूज करते हैं। और दूसरी क्या है, अगर if clause में हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज किया गया हो तब हम सेकंड क्लोज में वुड have का यूज करते हैं। नेक्स्ट है हमारा विल. विल बच्चों जब सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन में से कोई हो तब हम उसमें विल का यूज करते हैं सिंपल फ्यूचर के लिए। जैसे he will go to Mumbai, he will go to Mumbai. Next है हमारा इसका यूज डिटर्मिनेशन। अब डिटर्मिनेशन के लिए बच्चों हम विल और वुड इन दोनों में से किसी एक का यूज कर सकते हैं। इसके लिए हमें क्या करना होगा, हमें देखना होगा कि क्या हमारे पास ऑप्शन है। तो अगर ऑप्शन में विल है तो विल का यूज करेंगे और अगर वुड है तो वुड का यूज करेंगे। अगर ऑप्शन नहीं है तो हम अपनी मर्जी से विल या वुड में से किसी एक को चुन सकते हैं। तो यहाँ पर एग्जाम्पल लिया गया है I will come to visit you in all conditions. यहाँ पर क्या है, डिटर्मिनेशन है कि मैं ऑल कंडीशंस में तुमसे मिलने आऊंगा। तो दोनों का यूज कर सकते हैं, विल और वुड का। नेक्स्ट है प्रिडिक्शन। अगर हमारी पर्सनल जजमेंट पे प्रिडिक्शन की गई है, भविष्यवाणी की गई है, तो उसमें हम विल का यूज करते हैं। अगर पर्सनल जजमेंट पे बेस ना होकर फैक्ट्स पे बेस्ड हो अगर हमारी प्रिडिक्शन, भविष्यवाणी, तो उसमें हम इज गोइंग टू का यूज करते हैं। लेकिन जब पर्सनल जजमेंट की बात हो रही है तब हम भविष्यवाणी के लिए विल का यूज करेंगे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर
हमने लिया है you will be a leader in a few days, तुम कुछ दिनों में एक नेता बनोगे। नेक्स्ट यूज है प्रॉमिस। अगर प्रॉमिस किया गया हो, वादा किया गया हो, जब फर्स्ट पर्सन के साथ हमें यूज करना हो तब हम उसके साथ विल का यूज करेंगे। For example, I will lend you some money, मैं तुम्हें कुछ रुपए उधार दूंगा। तो यहाँ पर क्या है, वो वादा कर रहा है और हमारा पर्सन कौन सा है, आई फर्स्ट पर्सन है। आई और वी के साथ बच्चों हमेशा क्या है, सिंपल फ्यूचर में सेल का यूज होता है, लेकिन यहाँ पर प्रॉमिस की बात की गई है तब हम आई और वी के साथ विल का यूज करेंगे। नेक्स्ट है थ्रेट और वार्निंग में। थ्रेट और वार्निंग में हम विल का यूज करते हैं और कब करते हैं, जब हमारा फर्स्ट पर्सन हो। सेकंड और थर्ड के साथ हम शैल का यूज करेंगे। For example, I will not tolerate you again. यहाँ पर क्या है, वार्निंग दी जा रही है कि मैं तुम्हें दोबारा सहन नहीं करूंगा, तो इसमें हम विल का यूज करेंगे। नेक्स्ट यूज है कंडीशनल सेंटेंसेज। कंडीशनल सेंटेंसेज में भी विल का यूज होता है। कब होता है, जब if clause में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज किया गया हो तब नेक्स्ट क्लोज में हम, सेकंड क्लोज में हम will plus verb की फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं। For example, if you study you will get good marks, यदि तुम पढ़ोगे तो तुम्हें अच्छे नंबर मिलेंगे। तो अब नेक्स्ट है हमारा शैल। अब शैल का यूज भी बच्चों सिंपल फ्यूचर में होता है और किसके साथ होता है, आई और वी के साथ होता है। For example, we shall go to Agra tomorrow. अब भविष्य की बात की गई है तो इसमें हम आई वी के साथ शैल का यूज करेंगे। नेक्स्ट यूज है प्रॉमिस। और प्रॉमिस कब, जब हमारा सब्जेक्ट सेकंड या थर्ड पर्सन हो तब उसके साथ हम शैल का यूज करेंगे। For example, he shall help you, वह तुम्हारी मदद करेगा। या फिर इसको अच्छे से समझने के लिए हम नेक्स्ट सेंटेंस लेते हैं, if you stand first, यदि तुम फर्स्ट आते हो, you shall get a prize, तुम्हें इनाम मिलेगा। तो यहाँ पर अब यू के साथ हमारा क्या है, शैल का यूज हुआ है, क्योंकि यहाँ पर क्या किया जा रहा है, प्रॉमिस किया जा रहा है कि यदि तुम फर्स्ट आते हो तो तुम्हें क्या मिलेगा, प्राइज मिलेगा।
नेक्स्ट है थ्रेट और वार्निंग में हम शैल का यूज करते हैं। कब करते हैं? जब हमारा सब्जेक्ट सेकंड या थर्ड पर्सन हो। You shall not enter my room, तुम मेरे कमरे में घुसोगे नहीं। तो यहाँ पर क्या है? थ्रेट दी जा रही है, वार्निंग दी जा रही है, तो इसमें हम यू के साथ शैल का यूज करेंगे। तो उम्मीद है बच्चों आपको अच्छे से समझ में आया होगा। और अब मैं आपसे दोबारा कह रही हूँ कि आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर करिए। थैंक्स।